Welcome to UPSSSC classes. मित्रों, आज मैं उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से बहुत ही महत्वपूर्ण general नॉलेज लेकर आया हूं, जो कि लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये टॉपिक उत्तर प्रदेश में संतलत कालीन प्रमुख स्थापत्य निर्माण यानी ऐतिहासिक परिदृश्य से ये जीके है। और इस वीडियो से आपकी परीक्षा में, चाहे वो UPSSSC से संबंधित कोई परीक्षा हो, यूपीएससी से संबंधित कोई परीक्षा हो, UPPSC से संबंधित कोई भी परीक्षा हो उत्तर प्रदेश में, तो ये वीडियो उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए मित्रों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रमुख निर्माण और निर्माता जान लीजिए आप। पहला है लाल दरवाजा। लाल दरवाजा कहां पर है, यह भी प्रश्न में पूछा जाता है। तो लाल दरवाजा जौनपुर, किसने बनाया, इसका निर्माता कौन है, बनवाया किसने, तो इसको बनवाया हुसैन शाह सरकी ने। दूसरा है जौनपुर नगर। जौनपुर नगर मित्रों जौनपुर नगर ही है, जौनपुर में ही है। इसको किसने बनाया, बनवाया, तो इसको बनवाया फिरोज शाह तुगलक ने। नेक्स्ट है आगरा शहर। आगरा शहर सबको पता है, यूपी में रहने वालों को। तो आगरा शहर को किसने बनवाया, सिकंदर लोदी ने बनवाया आगरा शहर को। चौथा नंबर है जामा मस्जिद। जामा मस्जिद जौनपुर में स्थित है और जामा मस्जिद बदायूं में भी स्थित है। तो ये जामा मस्जिद जो जौनपुर में स्थित है, इसका निर्माण हुसैन शाह सरकी ने करवाया। पांचवा नंबर है झंझरी मस्जिद। झंझरी मस्जिद भी आपका जौनपुर में स्थित है और इसका निर्माण इब्राहिम शाह सरकी ने करवाया। नेक्स्ट है अटाला मस्जिद। अटाला मस्जिद भी आपका जौनपुर डिस्ट्रिक्ट में ही स्थित है और इसको भी इब्राहिम शाह सरकी ने बनवाया है। और सातवां नंबर है आपका जामा मस्जिद, जो भी मैं बता रहा था कि जामा मस्जिद जौनपुर में भी है और जामा मस्जिद बदायूं में भी है। तो जामा मस्जिद जो जौनपुर में है उसे हुसैन शाह सरकी ने बनवाया, लेकिन जो जामा मस्जिद बदायूं में है उसे इल्तुतमिश ने बनाया।
बनवाया। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है इसी में, राज्य में मुगल कालीन स्थापत्य कला, यानी उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन समय में जो स्थापत्य कला बना था उसके बारे में भी मैं चर्चा करेंगे। तो इसमें भी देख लीजिए आप लोग। अब इसमें आपका प्रमुख स्थापत्य निर्माण, किसका निर्माण हुआ है और उसका निर्माता कौन है। पहला है शेख सलीम चिश्ती का मकबरा, आप लोगों ने सुना होगा। कहां पर स्थित है? यह फतेहपुर सीकरी में स्थित है। इसका निर्माण अकबर ने करवाया। दूसरा है जहांगीर महल। जहांगीर महल जो है ये भी आपका आगरा में स्थित है और इसका निर्माण भी अकबर ने करवाया। तीसरा नंबर है फतेहपुर सीकरी शहर। फतेहपुर सीकरी शहर में ये भी जो है अकबर ने बनवाया। और एक चीज और, फतेहपुर सीकरी में एक और क्वेश्चन है बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा पूछा जाता है कहां पर स्थित है, तो वो फतेहपुर सीकरी में स्थित है। चौथा नंबर है आगरा का किला। आगरा का किला और इलाहाबाद का किला, इस दोनों किले का निर्माण अकबर ने करवाया। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है जामा मस्जिद। ये जामा मस्जिद कहां पर है? संभल डिस्ट्रिक्ट में है और इसका निर्माता बाबर है। क्लियर? अगला है छठवां बाबरी मस्जिद, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये कहां पर है? अयोध्या में। राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद लेके बहुत बड़ा विद्रोह चल रहा था। तो बाबरी मस्जिद कहां पर है? अयोध्या में। किसने बनवाया? मीर बाकी ने। सातवां नंबर है बीरबल महल तथा जामा मस्जिद। बीरबल महल तथा जामा मस्जिद, इसका निर्माता भी अकबर ही है। आठवां नंबर है बुलंद दरवाजा। अभी जैसे मैं आगे चर्चा करके आपको बताया था, बुलंद दरवाजा कहां पर है पूछा जाता है general नॉलेज में, तो बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में है, निर्माता इसके अकबर हैं। प्रश्न नंबर नौ, टॉपिक नौ, फतेहपुर सीकरी का पंच महल, खास महल और जोधाबाई महल, ये तीन महल है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और काफी लोगों को पता भी नहीं होगा। फतेहपुर सीकरी का पंचमहल, खास महल, जोधाबाई महल, इसका निर्माता भी अकबर है। अगला है मरियम उज्जमानी का मकबरा, यह स्थित है सिकंदरा में और इसका निर्माण करवाया जहांगीर ने।
नेक्स्ट है एतमादुल एतमादुद्दौला, एतमादुद्दौला का मकबरा, ये आपका आगरा में स्थित है और इसका निर्माण नूरजहां ने करवाया। नेक्स्ट है अकबर का मकबरा। अकबर का मकबरा ये भी आपका सिकंदरा में स्थित है और इसका निर्माण जहांगीर ने करवाया। नेक्स्ट है आगरा के किले में दीवाने आम, दीवाने खास और मोती मस्जिद। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आगरा के किले में दीवाने आम, दीवाने खास तथा मोती मस्जिद, इसका निर्माण किसने करवाया? इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर ताजमहल। ताजमहल आगरा, आगरा में है और ताजमहल सातवां अजूबा भी है। सात अजूबों में एक अजूबा ताजमहल भी है, इसको सभी लोग जानते होंगे। तो इसका निर्माण शाहजहां ने करवाया है। ये भी टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, मैंने इसमें ही सम्मिलित कर दिया है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख केंद्र, यानी अठारह सौ सत्तावन के जो प्रमुख विद्रोह केंद्र थे उनके नाम एवं उस विद्रोह केंद्र के नेतृत्वकर्ता कौन थे, वो नाम मैं इस जो है वीडियो में ही सम्मिलित कर रहा हूं। विद्रोह केंद्र और नेतृत्वकर्ता, चलिए जान लेते हैं। पहला केंद्र था झांसी। झांसी का जो नेतृत्वकर्ता थी वो लक्ष्मीबाई। दूसरा है बरेली, खान बहादुर खान इसके नेतृत्वकर्ता थे। लखनऊ, लखनऊ बेगम हजरत महल जो है इसके नेतृत्वकर्ता थे। कानपुर, कानपुर में नाना साहब तात्या टोपे इसके निर्माण, निर्माण वो थे नेतृत्वकर्ता। इलाहाबाद, इलाहाबाद में जो है आपका तात्या टोपे अजीमुल्लाह भी थे बाबू कानपुर वाले में। इलाहाबाद में लियाकत अली, इलाहाबाद में जो नेतृत्व करता थे वो लियाकत अली थे। फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्लाह, मौलवी अहमदुल्लाह जो है नेतृत्व करता थे। कालपी, कालपी में तात्या टोपे जो थे। मथुरा, मथुरा में देवी सिंह थे नेतृत्वकर्ता। और मेरठ, मेरठ में कदम सिंह जो है थे नेतृत्वकर्ता। तो इसमें मैंने बहुत ही महत्वपूर्ण उत्तर प्रदेश से संबंधित जीके को सम्मिलित कर दिया हूं। ये लगभग आपके सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपके क-, दो नंबर के प्रश्न इस वीडियो से आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो आप लोग को सिर्फ देखना है, एक तरह से बढ़िया से देख लेंगे, रटने की जरूरत नहीं है, तो ये आप लोगों को समझ में आ जाएगा।
दोस्तों, अगर आप लोगों ने UPSSSC classes को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करिएगा। gk उत्तर प्रदेश gk से संबंधित मैंने और भी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है, उसका भी लिंक मैं इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं। आप चैनल पे भी विजिट करके प्लेलिस्ट में जाके भी India gk, UP gk, political gk, राजनीतिक gk, सौर मंडल, बहुत ही महत्वपूर्ण मैंने gk की श्रृंखला वाइज वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है, तो आप लोग वहां से बिल्कुल देख सकते हैं और परीक्षा की बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching my video.